Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं drpriyankayadav और आज हम बात करने वाले हैं normal delivery के बारे में। लेकिन यहाँ पर मेन क्वेश्चन ये है कि यदि आपकी पहली डिलीवरी सिजेरियन से हुई है, यानी कि c section से हुई है, तो क्या दूसरी डिलीवरी हम नॉर्मल कर सकते हैं? और काफ़ी सारे पेशेंट ऐसे रहते हैं जो ये चाहते हैं कि मेरी पहली तो सीज़र हुआ था, जैसे वहाँ पर आपका लेबर प्रोग्रेस नहीं हुआ है, यानी कि आठ दस बारह घंटे तक लेबर चला, फिर आगे प्रोग्रेस नहीं हो पाया और उसके चलते आपको सीज़र करना पड़ा। और कभी-कभी थक जाते हैं एंड में, उसके चलते सीज़र करना पड़ता है। कभी-कभी अंदर बच्चे ने पोटी कर ली होती है या फिर अंदर बच्चे की धड़कन वहाँ पे, अ, कम हो जाती है। तो ऐसे कुछ रीजंस होते हैं जिसके चलते ऐसा नहीं था कि हाँ यहाँ पे कंपलसरी मदर की ऐसी कोई हेल्थ, अ, इश्यू नहीं थी, जैसे मदर को बीपी की दिक्कत थी या मदर को डायबिटीज़ की दिक्कत थी, तो ऐसी कोई कंपल्सन वाली नहीं थी कि नहीं इस केस में तो सीजर ही करना पड़ा था। लेकिन एंड में ऐसी चीज़ हो गई कि जिसके चलते नॉर्मल पॉसिबल नहीं हो पाई और आपको सीजर करना पड़ा। तो ऐसे भी केस रहते हैं। तो उस केस में क्या हम वहाँ पर पहले ज़रूरी नहीं था, तो अब दूसरी बार हम आगे से ध्यान रखें जिससे वहाँ पर हमारी डिलीवरी नॉर्मल हो जाए, तो क्या पॉसिबल है? तो इस रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रही थी कि पहली सीजर होती है तो दूसरी नॉर्मल हो सकती है, तो सोचा एक डिटेल वीडियो बना ले ताकि आपके दिमाग में जो कन्फ्यूज़न हो वो क्लियर हो पाए। तो वीडियो आखिरी तक देखते रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है garbh guru चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं, पहली सीजर हो तो दूसरी नॉर्मल कर सकते हैं या नहीं। तो जैसे हमने बताया कि यदि आपको आगे ऐसी कोई दिक्कत थी जिसमें वहाँ पर कंपलसरी नहीं था, लेकिन एंड में सिचुएशन के चलते आपको सीजर के लिए जाना पड़ा, एक ही रहता, उन केस में दूसरी बार नॉर्मल के चांसेस रहते हैं। दूसरा रीज़न ये रहता है कि यदि आपकी पहली डिलीवरी है उसके पाँच छः सात साल के बाद, यानी कि लॉन्ग पीरियड के बाद आपकी डिलीवरी होने वाली है, यदि एक या दो साल का गैप है तो उसमें तो हंड्रेड परसेंट आप दूसरा सीज़र ही आता है उसके चलते, चाहे पहला कोई भी रीज़न हो। लेकिन यदि एक या दो साल में आपकी दूसरी अभी डिलीवरी होने वाली है तो उस केस में जो स्टिचेस रहते हैं वो इस तरह से कभी-कभी ऐसे भी केसेस होते हैं कि आपका वहाँ पे, अ, पहले सीजर था उसके स्टिचेस रहेंगे एब्डोमेन में, एंड में जब आप दूसरे एक दो साल में हुई है आपकी डिलीवरी प्रेशर आएगा तो नॉर्मल तो होगी, लेकिन ऊपर के जो स्टिचेस रहते हैं सीजर के वो भी खुल जाते हैं, तो ऊपर के स्टिचेस भी फिर आएंगे, नीचे भी स्टिचेस आएंगे, तो डबल हो जाएगा। तो यदि बहुत ही स्मॉल गैप है दूसरी डिलीवरी में तो ये हम सजेस्ट करते हैं, हर कोई आपको ये सजेस्ट करेगा कि आप उस केस में आ, मत कराइए, नॉर्मल के लिए मत जाइए, मत सोचिए, सीजर करवा लीजिए। लेकिन यदि बहुत ही लंबा गैप है, पाँच छः सात साल का लंबा गैप है, दूसरा ये था कि इजीली वहाँ पर आपकी चालू हुआ लेबर, डायलेटेशन हो गया और वहाँ पे ऐसा है कि हाँ अभी बच्चा बाहर आ जाएगा कुछ मिनटों में, तो बात वहाँ पे ठीक है, तो आप कर सकते हैं। नेचुरली इंड्यूस हो गया है और वहाँ पे लेबर का प्रोग्रेस हो रहा है, लंबा टाइम है तो हो जाए तो कर सकते हैं। दूसरा कभी-कभी क्या रहता है, बच्चा बहुत ही स्मॉल रहता है, दो ढाई किलो का रहता है, तो वहाँ पर इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। और मैंने बताया लंबा समय हो जाता है तो उसमें कभी-कभी चांसेस रहते हैं। कभी-कभी आठवें महीने पे या स्पॉन्टेनियस आपको लेबर शुरू हो जाता है और normal delivery हो जाए तो बात अलग है। तो यहाँ पर मेन यही है कि दूसरी प्रेगनेंसी हम क्यों ऐसा बोलते हैं कि आपकी पहली सीज़र है तो दूसरा सीज़र करो। मेन कॉम्प्लिकेशन यही रहता है कि जब आपकी लेबर के दौरान, normal delivery के दौरान प्रेशर आता है, जो आप पुश करेंगे, उस केस में जो पहले के सीज़र के स्टिचेस थे वो खुल सकते हैं और वहाँ पे दिक्कत आ सकती है, कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाते हैं। इस केस में आपको मना किया जाता है कि आप सेफ साइड, हम देखो नॉर्मल सीजर मैटर नहीं करता है, अभी सीजर पहले के और अभी के सीजर में बहुत ज़्यादा चेंज है। अब आपको सीजर में ऐसा नहीं लगेगा, तीन दिन में तो आप हॉस्पिटल से घर भी आ जाएंगे। और नॉर्मल में भी ऐसा नहीं था पहले कि घर पे बिल्कुल स्टिचेस के बगैर करते, अभी नॉर्मल हो फिर भी उसमें एपिसियोटोमी रहती है, स्टिचेस रहेंगे ही। तो इतना फ़र्क दोनों डिलीवरी में नहीं रहा। हालांकि कॉम्प्लिकेशंस थोड़े ज़्यादा रहते हैं, रेस्ट थोड़ा ज़्यादा रहता है, लेकिन एट the end आपको ये देखना होता है बच्चे की और आपकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए। डिलीवरी में नॉर्मल सीजर से ज़्यादा ये मैटर करता है। तो दूसरी डिलीवरी यदि स्पॉन्टेनियस हो जाती है कि लेबर हुआ, प्रोग्रेस हो गया, बच्चा छोटा है, टाइम बढ़ गया है, हो जाए तो कर लो, लेकिन ऐसा नहीं है कि हाँ नहीं मुझे तो पहले सीजर हुई थी लेकिन अभी तब तो मैं नहीं रोक पाई इस चीज़ को, अभी इस बार तो मैं नॉर्मल ही करूँगी कैसे भी करके, तो उस केस में उस तरह से नहीं करना है। तो ये थोड़ा कंफ्यूजन वाला ही आंसर है और कंफ्यूजन ही रहेगा इस आंसर का। लेकिन ये नॉर्मल सीजर का डिसीजन जो रहता है वो जनरली जब आपका लेबर शुरू होता है, लेबर प्रोग्रेस होता है, उस टाइम पे लिया जाता है। पहले आप चाहे कितनी भी तैयारी कर ली, एंड में क्या होगा बच्चे में, आपकी हेल्थ में, उसके अनुसार डिसाइड रहता है। फिर भी हमने यहाँ पे जितना हो पाए उतना आंसर करने की कोशिश की। फिर भी कुछ दिमाग में क्वेरी आ रही है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ ही सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल फ्री है। तो चलिए फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.